हुआ कि मैं भी मेहनत करूँगा, मैं भी डांस करूँगा, मुझे भी स्टार बनना है। मैं राज ठाकरे जी को कभी नहीं भूल सकता कि मराठी फ़िल्म इंडस्ट्री के लिए जो उन्होंने ये पहल की कि और उसके बाद 10 साल फिर मैं सुपरस्टार।
आहा।
एवरी वीक दो तीन फ़िल्में ऑफ़र हो रही हैं।
तो Bollywood से भोजपुरी जाना और अब फिर आप Bollywood में कम कर रहे हैं। फिर
एक बार तो मेरे सेट में मुझे एक बार बार एक हीरोइन तंग करती थी, नाम नहीं लूँगा। और बच्चा नहीं हो रहा है आपको कभी? मैं बहुत परेशान हो गया, मैं फ्रस्ट्रेट हो गया। मैंने बोला अभी बोला ना मैं कुछ बोल दूँगा इसको।
शायर सूरज का एक शेर है कि करो कुछ यूँ कि हर मुश्किल की आसानी निकल आए, तुम्हारी बावजह पैदाइश का मानी निकल आए और आज के दौर में किसी को रुलाना तरीका मैं बताता हूँ, उसे हंसाओ इतना कि उसकी आँख से पानी निकल आए। और इस लाइन को पूरी तरीके से चरितार्थ करते हैं एक ऐसे फनकार, एक ऐसे कलाकार जिन्होंने अपनी लाइफ में अलग अलग जॉनरे की फ़िल्म तो की है, लेकिन उनका जो निजी व्यक्तित्व है ना, वो हमेशा रहता है कि, कि कैसे वो लोगों के और सामने वालों के चेहरे पे एक मुस्कान ला सके। सो, आज के rest of life best of life talk show के हमारे गेस्ट हैं Bollywood actor Vinay Anand. विनय भाई थैंक यू सो मच कि आपने समय निकाला और निकालना ही था।
ऑफ कोर्स
हाँ विनय भाई मैं पिछले कुछ टाइम से जब से मैंने आपको जाना है आपके साथ उठा बैठा है मैंने एक चीज नोटिस की है या सोची है कि आप एक बहुत अच्छे इंसान तो हैं ही, एक उम्दा कलाकार भी है, बट एक क्वेश्चन मेरे माइंड में हमेशा घूमता रहता है कि आपको एक्टर बनने का जो शौक था वो फैमिली प्रेशर से था या बचपन से आप भी चाहते थे कि मुझे एक्टर ही बनना है?
जी। आ, ये जो खुजली I I just mean to say कि ये जो प्रोफेशन है ये इतनी आसानी से नहीं जागता।
आ,
ये जब तक आपके जीवन में इंस्पिरेशन ना हो तब तक ये संभव नहीं। और मेरी ज़िंदगी में ये इंस्पिरेशन लाए मेरे आदरणीय मेरे गुरु श्री गोविंदा जी। हम इस बात के लकी रहे हैं कि हम एक ऐसे परिवार में पैदा हुए जहाँ फिल्म इंडस्ट्री के मेरे नाना जी अरुण आहूजा जी स्वर्गीय, वो अपने ज़माने में एक अच्छे खासे कलाकार रहे हैं और उनको ब्रेक दिया था महबूब खान साहब ने।
क्या बात है।
फिर मेरी ग्रैंड मदर निर्मला देवी जी जो कि ठुमरी गायिका रहे। तो एक आर्टिस्ट परिवार में पैदा होने की वजह से मुझे ये फ़ायदा मिला कि मुझे ऐसे ऐसे टैलेंट्स को देखने का मौका मिला।
और मैं सात आठ साल का था जब गोविंदा जी स्ट्रगल कर रहे थे हीरो बनने के लिए और मेरे सामने एक <clears throat> एक एक स्ट्रगलिंग एक्टर मैं मुझे तो इतनी सेंस नहीं थी लेकिन मैं देखता था ये रोज़ जाते हैं विरार से लोकल ट्रेन में जाते हैं घंटों सफ़र करते हुए और जाते हैं और फिर रात में डेढ़ बजे आते हैं।
हाँ।
और पता चला उन्हें फ़िल्म मिल गई और फ़िल्म मिलने के बाद एक ऐसा इंसान जो मेहनत करते करते सुपरस्टार बन गया। तो I was very lucky to see such a मेहनती एक्टर और वहाँ से मुझे ऐसा हुआ कि मैं भी मेहनत करूँगा, मैं भी डांस करूँगा, मुझे भी स्टार बनना है। और बस वही सपने में मैं चला और आज मैं आपके सामने हूँ।
Lo Main Aagaya से आपने डेब्यू किया, शुरुआत की।
शुरुआत की।
वो फ़िल्म अगर आप उस परिवार से नहीं होते जिस परिवार से आप हैं या जो एक आपका बैकग्राउंड है फैमिली का, अगर आप उस फैमिली के बैकग्राउंड से नहीं होते तो क्या लगता है कि ये डेब्यू फ़िल्म होने के बाद आपका करियर किस तरीके से शेप लेता?
जी। हाँ हाँ। देखिए मेरे लिए I was never I never thought like a king
हम्म।
क्योंकि <laughs> मेरे मेरे जो मामा हैं वो खुद अपने आप को गलतफहमी में नहीं रखते।
हाँ।
वो इतने धक्के खा खा के जीवन में आगे बढ़े थे और इतने धक्के खा खा के पहुँचे थे कि मेरा भी वही मानसिकता थी कि भाई हमें काम मिलेगा और हम उसे करेंगे और अपॉर्चुनिटी को पकड़ेंगे और दिमाग ख़राब नहीं करेंगे। तो हम मेरे लिए काम बहुत इंपॉर्टेंट था कि मुझे फ़िल्म आएगी और मुझे कमाल करना है। बस ये था और मैंने आपको बताऊँ 18 साल की उम्र से 17-18 साल की उम्र से मैंने एक्सरसाइज करना वर्कआउट करना सब शुरू कर दिया और करते करते एक हवा फैल गई इंडस्ट्री में कि ये Vinay Anand है, ये अच्छा डांस कर रहा है, ये एक्शन कर रहा है, ये मेहनत कर रहा है। मतलब आ, दिन में सात घंटा मैं अपने हीरोइज्म के लिए प्रिपरेशन में देता था और ये बात इंडस्ट्री में फैल गई and I got this film.
Okay not only this film like आपने जो Bollywood में आपने शुरुआती दिनों में जितना काम किया सारी सुपरहिट फ़िल्म रही आपकी उसमें आपने कॉमेडी भी की आपने रोमांटिक कॉमेडी भी की आपने एक्शन थ्रिलर भी फ़िल्में की और उसके बाद आप सडन मूव कर गए भोजपुरी की तरफ़।
<coughs> जी। जी जी।
तो क्या रीजन था आपने डिसाइड किया कि यार अब मुझे भोजपुरी की तरफ़ जाना है और मैं Bollywood में अब काम नहीं करूँगा?
नहीं, हम जाने वाले कोई नहीं होते।
हाँ।
वक्त और हालात हम सभी लोगों को ले जाता है। क्या हुआ, मैं फ़िल्में कर रहा था। <laughs> बहुत अच्छी अच्छी फ़िल्में कर रहा था। <laughs> I did Lo Main Aagaya, दिल ने फिर याद किया। सेंसर आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया और सौतेला मिथुन दा के साथ मुलाकात जैकी दादा के साथ कई फ़िल्में कर रहा था।
आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया। हाँ।
Then suddenly what happened Govinda ji came into politics और मैं भी उनके साथ प्रचार में चला गया।
okay.
तो वो जा रहे थे तो मुझे बोला विनय तू भी चल, तो मुझे भी ले गए। अभी हम लोग दोनों वहाँ पे डांस कर रहे थे। और फिर सडनली एक्चुअली क्या है, जब आप राजनेता बनते हैं तो सारी चीज़ें वन साइडेड हो जाती हैं। तो आपका कंसंट्रेशन सिर्फ़ पॉलिटिक्स में होना चाहिए। हाँ। और मैं तो बच्चा था मुझे पता नहीं था। I went मैं कंपनी देने गया था और कब मुझे किस कार्यकर्ता ने खींचा अंदर मुझे पता नहीं चला। <laughs> कि खींच लिया अरे ये भी है और ये भी खींच मेरा कहाँ लेके जा रहे हैं? मेरा कोई प्रिपरेशन नहीं था समाज सेवा क्योंकि मैं बच्चा खुद ही था। तो चला गया और उसके बाद से एक सनसनाहट सी हो गई। एक अच्छा काम आ रहा था।
हम्म।
काम आ रहा था तो समझ में नहीं आ रहा था ये करें कि नहीं करें क्योंकि मेन स्ट्रीम सिनेमा करने की आदत है।
आदत है।
फिर टेलीविज़न भी आया तो उस वक्त मैं I was not prepare to come in television.
hmm hmm hmm.
तो मेरे लिए फ़िल्में फ़िल्में रही हैं चाहे वो हिंदी हो भोजपुरी हो मलयालम हो कन्नड़ा हो बंगाली हो। मुझे ऐसा लगता है कि ये दर्शक देखते हैं और दर्शक हमारे भगवान हैं।
आ, एक इसी में से सवाल आपने बोला कि मैं अपने मामा को जब गोविंदा जी के साथ डांस करता था मैंने भी परसों इंस्टाग्राम में आपका एक वीडियो देखा और आपको कॉल भी किया कि भाई मुझे शुरुआत में लगा ये गोविंदा जी का डांस है।
हाँ। हम्म।
मैंने आपको कॉल किया तो जब आप शुरू में भी करते रहे होंगे जब आप इंडस्ट्री में आए होंगे तो लोग थोड़ा सा वो एक्शन क्योंकि हम जिनको बचपन से देखते हैं हम चाहते हैं कि उनके जैसा बने तो एक हाव भाव जब वैसे आते थे आपका कंपैरिजन भी होता रहा होगा गोविंदा जी के साथ।
हम्म।
उस समय आपको उस चीजों के फ़ायदे कितने लगते थे और नुकसान कितने लगते थे?
<clears throat> देखिए जब गोविंदा जी सुपरस्टार और नंबर वन बने तो मैं क्या पूरी इंडस्ट्री गोविंदा की तरह डांस करना चाह रही थी।
पर आप लगते भी वैसे ही थे ना जब आप कर रहे थे तो एक बिल्कुल लगता था।
वो हाँ वो डीएनए है सेम डीएनए है।
हाँ।
कभी कभी तो मैं अपनी फ़िल्में देख के बोलता वाह गोविंदा जी का डांस अरे तो मैं ही हूँ। <laughs> तो ऐसा होता है। <laughs> See it's because of the DNA और मैं मैं सच्ची बताऊँ मैं बिल्कुल उनकी कॉपी नहीं करता।
Yes.
हाँ मैं उनको बहुत सम्मान करता हूँ and I love him like anything लेकिन मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा कि मैं गोविंदा जी की एक्टिंग करूँ या style मारूं।
हाँ। No I am not saying आप एक्ट कॉपी करते हैं।
दैट्स लेकिन वो अंदर है नहीं वो डीएनए है।
यस अंदर है।
वो हाँ वो उनकी जो अच्छाइयाँ हैं वो मेरे अंदर सेम डीएनए है तो वैसा है तो आर्ट में नज़र आता है।
हाँ। भोजपुरी फ़िल्म जो होती है विनय भाई आपने इतना लंबा दशक खेला भोजपुरी फ़िल्म में आज आपको भोजपुरी फ़िल्म के टॉप सुपरस्टार्स में से आप एक है सब लोग आपको जानते हैं।
जी जी जी।
भोजपुरी की अपनी एक अलग ऑडियंस भी है लेकिन फिर भी मेन स्ट्रीम में जब हम Bollywood में बैठते हैं फिर भी मेन स्ट्रीम में हम जब बॉम्बे Bollywood में बैठते हैं तो एक साउथ की फ़िल्म का Bollywood से कंपैरिजन होता है तो हमेशा भोजपुरी फ़िल्म को थोड़ा कमतर आका जाता है।
हम्म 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 करेक्ट होता है।
ये रहा है। उसका मेन रीजन क्या है?
सी uh, ये मार्केट जो है uh, इसमें uh, मुझे ऐसा लगता है कि सरकार जो अब जाके भोजपुरी इंडस्ट्री को तवज्जो दे रही है और सब्सिडी दे रही है जैसे मैं आदरणीय श्री योगी आदित्यनाथ जी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि वो इतना कह रहे हैं कि आप लोग आइए यूपी में शूटिंग करिए। तो ये इससे पहले किसी चीफ मिनिस्टर ने बिहार के किसी चीफ मिनिस्टर ने या उत्तर प्रदेश के हाँ अखिलेश यादव जी ने पहल की थी शुरुआत की थी और करते करते वो चेंज हो गए। चेंज हो गए मतलब उनकी सरकार चली गई और ये आ गए।
हाँ सरकार चेंज हो गई।
तो इन्होंने किया। अब इनके करने की वजह से बहुत लोगों ने यूपी में शूटिंग करना शुरू कर दिया। तो ये पहल होनी ज़रूरी थी। कुछ मुझे ऐसा लगता है भोजपुरी इंडस्ट्री को किसी ने सपोर्ट नहीं किया कि ओके चलो हम इसे मल्टीप्लेक्सेस में लगाते हैं। मैं राज ठाकरे जी को कभी नहीं भूल सकता कि मराठी फ़िल्म इंडस्ट्री के लिए जो उन्होंने ये पहल की कि हमारा सिनेमा जो है वो मल्टीप्लेक्स में आना चाहिए। तो <clears throat> देखिए उन्होंने ज़िंदगी में जितने भी अच्छे काम किए होंगे उसमें से ये काम एज अ कलाकार मुझे हमेशा याद रहेगा।
हाँ।
बेशक मुझे कभी मैंने मराठी इंडस्ट्री में काम नहीं किया but he did a very good job एक उन्होंने अच्छा कर दिया मराठी इंडस्ट्री के लिए। तो ऐसा करने वाला कोई व्यक्ति हमें भोजपुरी इंडस्ट्री में हमेशा चाहिए।
Vinay Anand as an actor Vinay Anand as an singer Vinay Anand as an influencer कितने रूप में आपको देखते हैं? तो आपको क्या लगता है कि मतलब आप सिंगिंग में आपके यूट्यूब में भी मैंने इतने सारे गाने सुने हुए हैं। मैं हमेशा आपको देखता हूँ आपके एंटरटेनिंग रील्स आते रहती है। आप हमेशा लाइव शोज़ में ज़्यादा बिज़ी रहते हैं। तो इन सब चीज़ों के बीच आप अपनी पर्सनल लाइफ में अपनी हेल्थ में अपनी रूटीन में अपनी फैमिली के लिए आप कैसे टाइम मैनेज करते हो?
हम्म।
ये कितना डिफ़िकल्ट होता है?
हम्म, बहुत डिफ़िकल्ट होता है।
हम्म।
इट्स वेरी डिफ़िकल्ट क्योंकि दर्शन भैया ज़िंदगी में हम सब चाहते हैं कि हमारे साथ सबके साथ अच्छा अच्छा हो।
अच्छा हो।
हर जो कलाकार आ रहा है वो यही सोचता है कि मैं ओवरनाइट शाहरुख खान बन जाऊंगा मैं गोविंदा बन जाऊंगा मैं ये हो जाऊंगा। वो भी ओवरनाइट नहीं बने। लेकिन चप्पल घसने के बराबर होता है एक्टर बनना।
अच्छा।
और आपको इतना आपका माइंड स्टेट सही रखना पड़ता है क्योंकि आप जो बनने आते हो वो आप बनते हो नहीं।
हाँ।
आपकी अलग जर्नी चलती है। अब मुझे देख लो इतने बड़े सुपरस्टार का भांजा होने के बाद ऐसा नहीं है कि मैं Bollywood में आके मेरा बहुत नाम हो गया या मैंने बहुत ज़्यादा कुछ कमा कर दिया ऐसा कुछ हुआ नहीं। I went to Bhojpuri cinema वो मेरी तकलीफ़ थी।
हम्म।
मैं एक ऐसे एज में आ गया था जब मुझे किसी से पैसे मांगने अच्छा नहीं लगता था। आई यूज़ टू फील मैं क्या मामा से पैसे मांगूं।
ट्रू हाँ।
मेरे पिताजी की हालत इतनी अच्छी थी नहीं। उनके बिज़नेस ख़राब हो चुके थे वो बेचारे खुद मंगतू राम बन चुके थे मतलब किससे मांगे ये हाल था।
हाँ।
वक्त की बात होती है। तो मेरे लिए काम पकड़ना <laughs> बहुत ज़रूरी था। तो मैंने ये मैंने सोचा मेरा काम ही सब कुछ है। और मेरी शादी हो गई <laughs> मैंने ज्योति जी से मेरा प्रेम हो गया और एक ज़िम्मेदारी आ गई। एंड she said कि यार देखो कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता आप कर लो।
बड़ा नहीं हो।
और भोजपुरी आई और मैंने कर लिया और मुझे खुद को नहीं पता था कि यार मैं सत्तर फ़िल्में कर जाऊँगा। तो गॉड इज़ काइंड तो काम करना चाहिए। हाँ जब दिमाग खराब होता है ना काम करने के बाद पैसे आते हैं ना फिर आदमी सोचता है यार मैं कुछ अच्छा करूँगा मैं कुछ कमाल करूँगा। तो ठीक है if you have money if you think so your bank balance is fine you can run your family then you can decide कि चलो ठीक है मैं अच्छा काम करूँगा और मैं कैसा करना चाहता हूँ या मैं कैसे दिखना चाहता हूँ। तो आदमी आगे सोचता है कि चलो मैंने मेहनत कर करके नाम बनाया मैं कुछ और बेहतर ट्राई करूँगा। ऐसे होता है।
यस मैं एक क्वेश्चन और करना चाहता था कि विनय भाई क्या होता है कि आपको जब लोग देखते हैं आपके दर्शक देखते हैं ना वो आपको हमेशा एज एन एंटरटेनर ही देखना चाहते हैं।
हम्म। या।
वो हमेशा आपको सफल होता देखना चाहते हैं चाहे वो भोजपुरी की जनता हो चाहे वो Bollywood की जनता हो। लेकिन जब आप Bollywood से वापस भोजपुरी जाते हैं आप इधर आने की कोशिश करते हैं कई बार ऐसा होता है कि हमें लो फील होता है लोग उसे डिप्रेशन का भी नाम देते हैं एंग्जाइटी का भी नाम देते हैं।
जी। हम्म।
How you deal with such situation कि जिसमें आपकी फैमिली लाइफ भी हैम्पर ना हो आपकी सोशल लाइफ भी हैम्पर और आपकी खुद की लाइफ आपका मेंटल पीस जिसको आज हम कहते हैं मेंटल हेल्थ के बारे में।
हम्म।
मैंने आपके कई इंटरव्यूज़ मैंने देखे पड़े उसमें आपने हमेशा ये बात की कि मैं बीच में डिप्रेशन में चला गया था बट मैंने मेहनत से उस चीज़ में मैं वापस लौटा।
हाँ। मुझे डिप्रेशन <laughs> हुआ था जब जब मुझे मेरी जो मुझे काम चाहिए था दर्शन भाई वो मुझे नहीं मिल रहा था।
हाँ। ओके
क्या होता है कि <laughs> हमारी फ़िल्म industry में कहते हैं कि भैया ये ये भाई साहब जो है ना ये एक्टर है ना ये पुलिस इंस्पेक्टर का रोल करते थे। तो मैंने देखा यार ये आदमी बीस साल से इंस्पेक्टर ही बना हुआ है।
हाँ।
You know <laughs> फिर एक रामू काका का एक वो एक व्यक्ति थे तो <laughs> मैं उनको भी देखता था बचपन में मैंने किसी को मैंने यार ये बार बार ये रामू काका ही क्यों बनते हैं?
हाँ चलता था।
गमछा पहन के आ जाते हैं जब देखो हर पिक्चर में। तो किसी ने मुझे बता दिया कि एक बार किसी की जैसे इमेज बन जाती है ना उसको वही रोल मिलता है। सो वॉज़ वेरी क्लियर कि इनकी ये इमेज रामू काका की बन गई है।
हाँ।
अब इनको नौकर से ऊपर जो है इनको भगवान ही कमिश्नर बना सकते हैं नहीं तो इनका कुछ नहीं होगा।
नहीं।
तो मेरे को बहुत काम आए मैंने काम लिया नहीं और अच्छे अच्छे काम आए। और जब काम आना बंद हो गया तो आई यूज़ टू चेक कि यार मेरा मेरे फ़ोन की लाइन ठीक है? <laughs> तो जाके चेक करता था देखो नहीं यार फ़ोन तो ऑन है काम नहीं है।
काम नहीं आ रहा है।
तो एक बार एक कलर वाला मेरे घर में आया था मैं बहुत डिप्रेस था बैठा हुआ था तो कलर कर रहा था। बोलता है कलर करते साहब मैंने देखा हम आपको कहीं देखे हैं देखे हैं आपको कहाँ देखे हैं?
हम्म।
अरे वो Lo Main Aagaya में आप थे क्या?
हाँ।
मैं बोला हाँ। तो दाढ़ी वाड़ी बढ़ा दी है घर में बैठे हुए हैं हम देख रहे हैं चार दिन से कहीं जाते वाते नहीं। तो मैं मतलब क्या बोलूँ इसको यार? का, काम नहीं हो रहा है ये नहीं हो रहा दुनिया भर का। तो वो आदमी मुझे बोलता है आइए ना भैया हम एक डायरेक्टर को जानते हैं रंजन सिन्हा है पटना के तो बात करेंगे क्या?
अच्छा। हाँ। हम्म।
मतलब क्या बात करूँगा यार?
नहीं फ़िल्म विल्म बनाते हैं। मैं बोला अभी चलो यार बेचारा कांटेक्ट बात करा रहा है कर लेते हैं उसमें क्या हुआ?
हाँ।
क्योंकि मुझे एक बात याद थी Govinda जी को प्राणलाल मेहता जी की फ़िल्म दिलाने वाला प्राणलाल मेहता के ऑफ़िस का बॉय था।
अच्छा।
उसने Govinda जी ने बॉय को पटाया था और वो बॉय ने प्राणलाल मेहता जी के सामने वीडियो लगा दिया क्योंकि पहले वीडियो लगाना पड़ता था दिखाना पड़ता था।
हाँ। हाँ।
तो मैंने कभी अंडर एस्टिमेट नहीं किया। मुझे ये था कि भगवान किसी भी रूप में मिल सकते हैं और मदद कहीं से भी आ सकती है।
आ सकते हैं एग्जैक्टली
मैं बोला बात करा दे। इस आदमी ने मेरी रंजन सिन्हा से आ, बात कराई। रंजन सिंह जी सॉरी रंजन सिंह।
हाँ।
रंजन सिंह जी से बात कराई। And Ranjan Singh ji is a very well known director in television industry.
Okay
हाँ। तो उन्होंने बोला अरे विनय how are you कैसा है? क्या चल रहा है? मैंने बोला यार अभी तो कुछ नहीं चल रहा है। कुछ अच्छा इसके लिए लगे हुए हैं। बोले यार मैं एक भोजपुरी फ़िल्म बना रहा हूँ। मैं तुझे बताऊँगा। और ऐसा ही हुआ। मैंने शादी किया next day I got an offer और producer आ गया और बोले रंजन जी ने भेजा है।
okay
और सेकेंड डे शादी करते second day I was dancing in Panvel Surve farm में।
okay
My first film call तो से प्यार बा।
अच्छा।
और उसके बाद दस साल फिर मैं सुपरस्टार एवरी वीक दो तीन फ़िल्में ऑफ़र हो रही हैं।
आहा। तो मतलब ये कहा जाए कि
मेरा दिमाग फिर खराब हो गया। मैंने बोला मैं अच्छी फ़िल्में करूँगा मैं मरूँगा नहीं मैं ये नहीं करूँगा। मतलब वो see when you get so much of work you can choose हाँ।
yes so ये कहा जा सकता है कि Jyoti ji is your lady luck हाँ।
ये ये बोल सकते हैं कि मैं चूजे से चूज़ करने लगा अचानक। पहले मैं चूजा था उसके बाद मैं चूज़ करने लगा तो एवरीथिंग is time
सही है। Bollywood से भोजपुरी जाना और अब फिर आप Bollywood में कम बैक कर रहे हैं।
फिर दिमाग खराब हो गया।
<laughs> मतलब as an actor as an producer तो ये क्या था? ये पहले से माइंड में था कि चलो अभी समय जो काम आ रहा है वहाँ करते हैं फिर मुझे वापस Bollywood में कम बैक करना है।
देखिए वक्त जो है ना वो हर स्टेज में मैं ये हमारे यूथ को सुनाना चाहता हूँ कि देखो हर बार तुम्हारा दिमाग खराब होता रहेगा और और तुम अपने आप को खुद मुसीबत में डालोगे।
हाँ। हाँ।
जैसे मैंने फिर अपने आप को मुसीबत में डाला है। मैं अच्छा खासा बहुत काम कर रहा था। मेरे अंदर एक तमन्ना जागी कि मैं एक फ़िल्म बनाऊँगा और मैं प्रूफ करूँगा। और वो प्रूफ करने में जो मेरी वाट लग रही है क्योंकि अब मेरे पास एक चैलेंज हो गया है कि I have to make a good film. See what happens आप जब अच्छा काम करना चाहते हो तो आप अपनी नींद खराब करते हो।
Yes. yes.
और ये वक्त की जो चीज़ें हैं it's very good मैं मजाक कर रहा हूँ लेकिन ये अच्छी चीज़ें हैं चैलेंजेस लाइफ में लेना होगा आपको लगेगा। और देखिए thirty first percent thirty five percent से पास हो जाना भी पास कहलाता है लेकिन अगर आपको 98 परसेंट मार्क्स लाने की अगर तमन्ना जाग गई then you really have to work hard.
work hard
तो मेरे साथ अभी वही हो रहा है। I want to get the best of marks for my upcoming film जिसके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ।
सो, विनय भाई आपको अगर कहा जाए कि हम्म। आप अपनी रेस्ट ऑफ़ लाइफ को बेस्ट ऑफ़ लाइफ कैसे बना सकते हैं? आपके लिए rest of life best of life का मायने क्या है?
देखिए मैं आपकी जो रेस्ट ऑफ़ लाइफ जो है मैं कुछ यहाँ पे लोग हैं मैं जानता हूँ मेरे बिहार उत्तर प्रदेश के जो इस चीज़ को गलत ले लेंगे।
अच्छा।
हाँ वो बोलेंगे अरे भैया हम देख ले रहनी हाँ। हम दर्शन भैया के इंटरव्यू देख ले रहनी हाँ। वो कहत रहन रेस्ट ऑफ़ लाइफ मतलब जाके घर में रेस्ट करेंगे। भैया रेस्ट नहीं करना है। दर्शन भैया कहना चाह रहे हैं कि rest of life best of life तभी होगा जब आप घर में रेस्ट मत करिए, काम करिए। और काम करिएगा, पैसे नाम कमाइएगा, उसके बाद आपको रेस्ट मिलेगा।
सही।
तो रेस्ट मत करिए घर में, काम करिए।
विनय भाई अगर आपको कहा जाए या आपको एक मौका ऐसा मिले कि आप अपनी लाइफ में 10-15 साल पीछे जाए और कोई एक ऐसी चीज़ है जिसको आप बदलना चाहेंगे तो ऐसी क्या चीज़ होगी जिससे आपकी आज की ज़िंदगी और बेहतर हो सकती थी?
अगर मुझे गरीबी का सामना ना करना पड़ता,
हाँ।
अगर मेरे माता पिता अगर मेरी माँ मेंटली सिक नहीं होती और मेरे पिता का अगर कारोबार थोड़ा भी अच्छा होता तो मैं अपने लिए कुछ रास्ता भी चुन पाता।
हाँ।
लेकिन शायद ईश्वर को यही मंजूर था दर्शन भाई कि मैं काम करते करते आगे बढ़ूँ। And believe me sometimes planning is also important and <laughs> sometimes if you don't plan also if you are working good and you are very genuine आप जेन्युइन हो आप ईमानदारी से काम करते हो आप लोगों को तंग नहीं करते आप आपको ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप आपको काम मिल गया तो आप सुपरस्टार बन गए आप हीरो बन गए आपका दिमाग खराब है। Then you are torturing your director your producer देखो भाई काम नहीं मिलेगा फिर।
हाँ।
क्योंकि काम बहुत मुश्किलों से आता है। एंड बिलीव मी जब मैं भोजपुरी इंडस्ट्री में मैंने काम किया I was always on time सबसे ज़्यादा ईमानदार इमीडिएटली डेट देना अपने आप को धोखे में नहीं रखना प्रोड्यूसर को धोखे में नहीं रखना कि भाई मेरे पास टाइम नहीं है या मैंने कोई ऐसा सेक्रेटरी रख लिया जो चाय से ज़्यादा केटली गर्म।
हाँ।
You know just to increase थोड़ा ग्रीड थोड़ा ज़्यादा पैसे निकाल लो प्रोड्यूसर से।
Yes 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 yes
I have never done that मेरा एक था मेरे पास सिनेमा आया इसको इमीडिएटली डेट दो इसकी पिक्चर खत्म करो इसको रिलीज़ करो।
हम्म।
ये एटीट्यूड था। शायद इसलिए मैं इतनी फ़िल्में कर गया।
क्या बात है। आपके मामा जी जो है Bollywood के इतने बड़े स्टार हैं हीरो नंबर वन बोला जाता है।
जी जी।
ऐसी कौन सी तीन चीज़ थी जो आपने अपने मामा से अडॉप्ट की है कि उनकी ये तीन चीज़ बेस्ट लगती है जो हमको as a human as an artist हमें बढ़ाती है हमें बड़ा करती है हमें परफेक्ट बनाती है।
हाँ। हम्म।
तो वो तीन चीज़ आपने कौन सी थी जो आपने अपने मामा से अडॉप्ट की?
He is the most sincere man on this earth I can see this अपने माता पिता की सेवा करना number one number two हमेशा खुश रहना ईमानदारी से काम करना
Okay great that's a
किसी को हर्ट नहीं करना। ये सारी चीज़ें मुझे उनकी बहुत अच्छी लगती है। और टैलेंट के बादशाह हैं वो। और कुछ कमाल करने की एक क्या होता है ना, अगर एक आदमी के अंदर ये हो जाए ना कि मैं यहाँ कुछ कमाल कर देना चाहता हूँ, when you have that intention, आप कमाल कर दोगे।
यस
वो कमाल करना जो है ना, आपको वेट नहीं करना है। अभी जैसे मैं अगर सोचूं कि मुझे दर्शन भाई के इंटरव्यू में कुछ कमाल कर देना है तो कमाल हो जाएगा।
हाँ।
That your intention should be really very positive. There is there is lot of negativity in the world.
And pure
बहुत भ्रष्टाचार भी है, बहुत तकलीफ है, बहुत दुख है, लेकिन आप अगर उसी में जिएंगे तो आप डिप्रेस हो जाएंगे। आपको ये सारे दुखों से निकल के एक पॉजिटिविटी क्रिएट करनी है, एक ऑरा क्रिएट करना है, and then you can really go ahead.
आपने एक फ़िल्म भी की थी अपने मामा के साथ आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया जो मतलब आज भी मतलब हमको देखने को मिलती है और कमाल की फ़िल्म थी मतलब पूरा इंडिया जो है उस फ़िल्म से एंटरटेन होता रहता है।
हम्म हाँ जी,
मामा के साथ काम करने का एक्सपीरियंस कैसे रहा? डर रहता था कि थोड़े नर्वस होते थे अब मज़ा आता था कैसा एक्सपीरियंस था वो पूरी फ़िल्म का?
बहुत कमाल का एक्सपीरियंस था। एक तो मेरी जो नानी थी ना दर्शन भाई, उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा तमीज़ सिखा दी।
हाँ। अच्छा।
हाँ, बहुत ज़्यादा तमीज़ सिखा दी। तो मैं अप, मैं वो आदमी हूँ जो अपने घर में ही बहुत एटिकेट से रहता है, तो बाहर का तो क्या होगा।
अच्छा। हाँ।
जो आदमी घर में ही इतने तमीज़ से है सबसे, तो मैं बहुत तमीज़ से रहता था। मुझे <laughs> हमेशा ये रहता था, अरे मेरे मामा हैं, is my God father. तो मैंने उनको हमेशा एक गॉड की जगह दे दी।
क्या बात है।
मतलब he is not a mama for me, अरे मेरे मामा हैं, ऐसा नहीं, वो मेरे लिए बहुत आदरणीय है, he is a teacher for me, he is my guru.
हाँ।
तो बड़ा मज़ा आया उनके साथ। मैंने तीन फिल्में की, we did आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, जहाँ जाइएगा हमें पाइएगा, एंड दिल ने फिर याद किया।
पाइएगा।
तो तीनों में बहुत मज़ा आया, बहुत सीखा। और मेरे जीवन में मैंने कुछ कमाल के लेजेंड्स के साथ काम किया, देवानंद साहब के साथ सेंसर की, और जैकी श्रॉफ जी के साथ मुलाकात, मिथुन दा के साथ सौतेला।
हाँ। सौतेला
तो ये सब लोगों में कुछ क्वालिटीज़ है और आपके अंदर क्वालिटी होती है तभी आप क्वालिटी वाले दिखते हो।
बन जाते हो। हमेशा ये कहा जाता है कि यार उसके पीछे इसका हाथ है है ना?
हाँ
मैं हमेशा मैंने नोटिस किया मैं कहता हूँ कि बस इसी एहसास के साथ मैं आगे बढ़ा हूँ कि मेरे पीछे मैं खुद खड़ा हूँ।
जी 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 हम्म हम्म वाह।
आपको क्या लगता है कि आपके पीछे वो बैकअप कितना काम आता है या एक समय के बाद आपको अपनी लड़ाई या आपको अपनी जर्नी वो खुद ही करनी पड़ती है कि आपके पीछे सिर्फ़ आप ही खड़े हैं?
आ, मैंने भी यही सोचा था कि you know मेरे पीछे बहुत खड़े हैं, मैंने पीछे देखा कोई था ही नहीं यार।
हाँ।
<laughs> मैं खुद खड़ा हूँ। Actually I want to tell to the world कि देखिए, to be Govinda nephew, to be a superstar son, किसी का भांजा, भतीजा, बेटा, बेटी, ये नो डाउट आपको एक थोड़ा सा एक डिग्री दे देता है कि यार उसके।
यस
लेकिन अगर मान लो मैं गोविंदा का भांजा हूँ और मेरे में कुछ है ही नहीं तो मुझे कोई क्यों लेगा? Nobody will cast me in the film क्योंकि बदतमीज़ और नालायक और अनटैलेंटेड व्यक्ति को तो एक प्रोड्यूसर भी कास्ट नहीं करता, अपने बेटे को ही नहीं करेगा।
यस
तो मुझे ये बात मालूम था कि यार ये आदमी करोड़ों रुपया लगा रहा है और ये मुझे हीरो लेगा, तो क्यों लेगा? मुझे ऐसा होना चाहिए, एक ऐसे सुंदर गुलाब की तरह होना चाहिए जो लाखों में दिखे अलग से खिलता हुआ। तो I have to be the best. See in certain stages बहुत परेशानियां आती रहती हैं। मेरे ट्रिपलेट्स हो गए, तो मैं और मेरी वाइफ हम लोग हंस के, मेरी वाइफ चिढ़ाती है तीन गुना लगान।
अच्छा।
तो तो क्या होता है, अभी तीनों की खुशियां हैं लेकिन तीनों तीनों की जिम्मेदारियां हैं, रात रात भर जागना भी पड़ा। तो ऐसे चैलेंजेस। फिर वो 11 साल बाद हुए जब बच्चे नहीं हो रहे थे, तो मैं और मेरी पत्नी वो मानसिकता, वो मानसिक रोगों से गुजर रहे थे कि यार बच्चा नहीं हो रहा है। मुझे लगता था मुझे बच्चा ही नहीं होगा, 11 साल हो गए बच्चा नहीं हुआ। लिफ्ट से भी उतरना मुश्किल हो गया था बिल्डिंग की। तभी भी आंटियाँ पूछती थी कभी दे रहे हैं गुड न्यूज़। एक बार तो मेरे सेट में मुझे एक बार बार एक हीरोइन तंग करती थी, नाम नहीं लूँगा, और बच्चा नहीं हो रहा है आपको कभी। मैं बहुत परेशान हो गया, मैं फ्रस्ट्रेट हो गया। मैंने बोला अभी बोला ना मैं कुछ बोल दूंगा इसको। फिर बोले आपको बच्चा नहीं हो रहा। मैंने बोला आप ही दे दीजिए ना। मैंने बोला please if you can help me please tell me. मैंने सुना बहुत अच्छी, आपका दिल बड़ा अच्छा है, आप मदद कर दीजिए कुछ हो जाएगा।
देखिए हंसी के पीछे जो दर्द होता है ना, ये वही फील कर सकता है जिसको ये पेन रहता है।
ग्यारह साल मैं तपस्या में रहा और इस हिंदुस्तान के किसी भगवान के दरवाज़ा जो रह गया वो मैं नहीं गया।
हाँ। हाँ।
मैंने हर जगह माथा टेका, मैं वैष्णो माता से लेके अजमेर शरीफ तक गया और कहाँ कहाँ नहीं गया, कामाख्या माँ गया। वो सबने एक साथ इतना सुन लिया कि ले ले बेटा तीन ले ले, ऐसा हो गया। तो झोली भर दी। तो ये वो दर्द समझेंगे मेरी जो जिन्हें नहीं हो रहा है या जिन्हें बहुत सालों बाद हुआ।
यस
तो पेन तो इतना रहा है ना दर्शन भाई के किसी के बदन में भी इतना पेन नहीं होता।
सही है। और कहते भी हैं विनय भाई कि असली उत्सव वही मना सकता है जिसने दर्द पीना जाना है, जो दर्द पीना जान लेता है।
हाँ
सो आई रियली विश कि आने वाली आपकी जो फिल्म है मकान, वो सुपरहिट हो।
या
और जिस तरीके से आपका व्यक्तित्व है, जो आप हमेशा लोगों के चेहरों पे एक मुस्कान फैलाते हैं, आपके लाइफ में भी हमेशा वो सारी खुशियां आती रहे और जो सारा मुकाम आप डिजर्व करते हैं, ऐसा नहीं कि आप चाहते हैं, वो आपको मिले।
जी
और ना सिर्फ आप अपनी बल्कि अपने आसपास के लोगों की भी रेस्ट ऑफ लाइफ को बनाए best of life. Thank you so much for joining us.
thank you, thank you so much. और जाने से पहले यही कहूँगा कि आ, ऐसा काम करें जो लोगों को इंस्पायर करे और आप किसी के इंस्पिरेशन बने।
Yes, thank you so much भाई, थैंक यू सो मच.
We can just try that.